Hello and welcome to my channel Doha Aroma. तो आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाली है। जब हम कभी रेस्टोरेंट या फिर ढाबा में जाते हैं तो जो उनकी डिश होती है उसका कलर, टेक्सचर और टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट होता है। तो क्या आपने कभी सोचा है कि इसमें जो कलर आता है, जो टेस्ट आता है वो कैसे आता है? तो जो आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, अगर आप इसको बनाकर रख लेंगे तो वैसे ही टेस्ट भी आएगा और बल्कि आपकी जो टाइम सेविंग भी हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी टमाटर लिया है जो कि मीडियम साइज़ के हैं और बिल्कुल फ्रेश हैं। तो सबसे पहले हमें टमाटर को अच्छे से वॉश कर लेना होगा और एक मिक्सर जार चाहिए हमें। अब जो ऊपर का पार्ट है ये उसको हमें चाकू से कट कर लेना है और छोटे-छोटे पीसेस में इसको कट करके जार में डाल देना है। तो इसी तरह से आप भी इसको कट कीजिएगा, सारे टमाटर को कट कर लीजिए और जार में डाल लीजिए। जब सारे टमाटर कट हो जाएं तो जार का ढक्कन लगाकर इसको हमें पीसना है। तो इसको बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, बस हमें क्या करना है, तीन से चार बार इसको पल्स कर लेना है ताकि जो टमाटर है उसके बड़े-बड़े पीसेस इस तरह से रहें। देखिए बिल्कुल ऐसे ही हमें पीसना है। उसके बाद अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन भी दबा लीजिए ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो हम सबसे पहले एक पैन चाहिए। अभी हम गैस को ऑन नहीं करेंगे और जो टमाटर पेस्ट बनाया है हमने उसको डाल देंगे पैन में। उसके बाद हमें गैस को ऑन करना है। गैस को ऑन करने के बाद इसको हमें हल्का सा मिक्स करना होगा। मिक्स करने के बाद हमें अब इसको कवर करके दो मिनट के लिए तेज़ आंच पर इसको पकने देना है। तो दो मिनट के बाद मैं आपसे मिलती हूँ, तब तक इसको पकने दीजिए। दो मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जो टमाटर है वो अच्छे से पक रहा है। अब इस टाइम पर हमें 120 एम एल ऑयल डालना होगा। आप चाहे तो ऑयल की क्वांटिटी को थोड़ा और भी बढ़ा सकते हैं। ऑयल इसलिए इसमें ज़्यादा पड़ेगा ताकि इसको हम एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। ऑयल ज़्यादा रहेगा तो ये आराम से अच्छे से चलेगा, ख़राब भी नहीं होगा। उसके बाद हमें क्या करना होगा, इसमें हमें one and half teaspoon Kashmiri red chilli powder डालना है। ये इसलिए डाला जा रहा है कि जो इसका कलर है वो अच्छे से एकदम रेड कलर आए, जिससे हम कोई भी रेसिपीज़ अगर हम बनाएंगे तो उसका कलर, टेक्सचर सब बहुत अच्छा आएगा। अब इसको कवर कर देंगे और लो टू मीडियम आंच पर तब तक इसको पकने देंगे जब तक कि इसका जो तेल है वो सेपरेट ना हो जाए और बीच-बीच में चम्मच चलाते रहेंगे। दस मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि जो तेल है वो सेपरेट होना स्टार्ट हो चुका है। तो हम दोबारा से पैन को कवर करेंगे और दोबारा दस मिनट के लिए इसको पकने देंगे और बीच-बीच में चम्मच को चलाते रहेंगे। अब tomato gravy बनकर तैयार हो चुकी है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो किसी एयर टाइट कंटेनर में रख कर इसे हमें फ्रीज़ में रख देना है और इसको हम एक महीने तक आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई भी डिश हो आप इसको यूज़ कीजिए और अगर चाहे तो इसमें तेल की क्वांटिटी कम डाल सकते हैं क्योंकि इसमें ऑलरेडी तेल है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपना फीडबैक देना मत भूलिए।